नमस्ते दोस्तों, कई लोग जिनको OCD है वो समझ ही नहीं पाते कि उनके Compulsion है क्या। तो चलो जानते हैं कि कैसे आप पहचाने अपने Compulsion। इसको समझने से पहले हमको पता करना पड़ेगा कि OCD है क्या। मैं शॉर्ट में बताता हूँ। OCD मतलब obsessive compulsive disorder। उसमें विचार आते हैं, बार-बार आते हैं जो हमें नहीं चाहिए। विचार भी आ सकता है, फीलिंग भी आ सकती है, सेंसेशन भी आ सकता है, जो हमें नहीं चाहिए वो बार-बार आता है। उसे उसके उस फीलिंग्स के साथ, थॉट्स के साथ आती है एंग्जाइटी, घबराहट। और उस घबराहट को रोकने के लिए हम कुछ बार एक चीज़ करते हैं बार बार, उसे कहते हैं Compulsion। Compulsion एक एक्टिविटीज़ होती है, मे बी मेंटल एक्टिविटी होगी कि आप अपने विचारों को दलील दे रहे हो, आप अपने विचारों से डर के विचारों के अगेंस्ट आर्ग्यूमेंट कर रहे हो, कोई मंत्र बार बार पढ़ रहे हो, कोई नंबर्स कर रहे हो, या फॉर एग्जांपल आप बार बार अपने हाथ धो रहे हो, या बार बार आप चेकिंग कर रहे हो वो चीज़, अ, मतलब बंद है कि नहीं, वो ये है, तो ये आपके Compulsion है। अब जो एक्सटर्नल Compulsion है, फॉर एग्जांपल आपको चेक कर रहे हो कि स्टोव ऑन है कि ऑफ है, या फॉर एग्जांपल, अ, हाथ धो रहे हो, तो वो पता चल जाता है। मेन प्रॉब्लम है मेंटल Compulsion के। अब मेंटल Compulsion का मैं बताता हूँ। फॉर एग्जांपल आपको हर्ट, हार्म OCD का थॉट आया कि आप अपने किसी, अ, पेरेंट को हर्ट कर दोगे, तो आपको जब ये विचार आता है तो पहला जो Compulsion है जो आप समझने के लिए वो है आर्ग्यूमेंट, मतलब रैशनलाइजिंग। आप ना अपने आप से, अ, दलील देने लगोगे कि नहीं यार मैं अपने पेरेंट्स को क्यों मारूंगा, मैं तो उनसे इतना प्यार करता हूँ। बेसिकली आपको जो थॉट आया उस थॉट के अगेंस्ट आप उल्टा आप, अ, मतलब दलील दोगे। तो बेसिकली तो बेसिकली आपको जो डर है वो अपने थॉट से आ रहा है और उस थॉट्स से आप डर रहे हो तो उसके अगेंस्ट दलील दे रहे हो। या फॉर एग्जाम्पल ये एक हो गया इसको नहीं समझ पाते लोग। रैशनलाइजिंग क्या है? रैशनलाइजिंग किसी भी, अ, उसमें हो सकता है। फॉर एग्जांपल अगर होमोसेक्सुअल OCD में आप अपने आप से बोलोगे कि नहीं यार मैंने तो उस लड़की के साथ वो किया था, मुझे तो लड़कियां पसंद है, तो आप दलील दोगे। जो आपको थॉट आ रहा है, जो भी आपको थॉट आता है उस प्रवृत्ति का, आप उसके अगेंस्ट आप आर्ग्यूमेंट करते हो। लोगों को ये समझ ही नहीं पाते कि ये भी एक Compulsion है। लोगों को लगता है कि यार मैं तो बस समझा रहा हूँ अपने आप को, बट वो समझाना इतने लेवल पे हो जाता है और आप रुक नहीं पाते। पूरे दिन आप बस समझाते जा रहे हो। आपका एग्ज़ाम चल रहा है, आपका कुछ प्रेजेंटेशन चल रहा है, बट आप उस पर ध्यान नहीं दे पा रहे हो। जो आपके जो दलील है, जो आर्ग्यूमेंट्स है, जो आप रैशनलाइज कर रहे हो, जो खुद से लड़ रहे हो, वही आपके दिमाग में 24 घंटा ट्रांजि-, ट्रांजिस्टर की तरह, रेडियो की तरह चलता रहता है। तो ये एक पहला Compulsion है जो लोग समझ नहीं पाते कि आप अपने आप को दलीलें दे रहे हो। आपको लगता है कि ये दलील तो नॉर्मल है या तो ये मैं तो करता ही आ रहा हूँ, पर ये आपकी आदत बन गई और आदत छूट नहीं रही है। फॉर एग्जांपल आपका एग्ज़ाम चल रहा है और आप अपना ध्यान एग्ज़ाम पे लगाना चाहते हो, पर आपका ध्यान वो जो दलीलें हैं, वो आर्ग्यूमेंट्स है, उसमें जा रहा है, तो वो एक Compulsion बन गया है। Compulsion का सिंपल मतलब ये होता है कि वो चीज़ जो, जिस पे आपका कंट्रोल नहीं है, आपको कंपलसरी करना ही पड़ेगा। वो होता है ना कंपलसरी है कि कल स्कूल जाना कंपलसरी है या ऑफिस जाना कंपलसरी है, कि आपका कोई रोक टोक नहीं चलेगी उसमें, आपको करना ही पड़ेगा। वैसी वो एक्टिविटी है जैसे हाथ धोना, आपको पता है कि आपको हाथ धोना नहीं चाहते, पर तो भी वो अंदर से आएगा कि नहीं मुझे करना ही पड़ेगा, मेरे पास कोई चॉइस ही नहीं है। तो कंपल्शन है वो, कंपलसरी, वो करना ही पड़ेगा। तो वैसे ही वो जो दलील है मेंटल या हाथ धोना, वो कंपलसरी बन जाता है, आपका कोई कंट्रोल नहीं रहता उस पर। बाकी एक कंपल्शन है चेकिंग वाला, जैसे कई लोगों को होता है कि सेंसोरी मोटर OCD में वो बार बार चेक करते हैं कि अच्छा मेरा ध्यान उधर जा रहा है कि नहीं, और अगर वो उसके साथ वो थॉट भी आता है कि अरे मेरा ध्यान उधर जा रहा है, तो दो चीज़ें हैं। एक तो आप चेकिंग भी आपकी एक कंपल्शन है, आप बार बार चेक कर रहे हो कि अरे मेरा ध्यान उधर जा रहा है कि नहीं, और सेकंड है कि आप, आपको वो जो थॉट आना कि अरे यार मेरा ध्यान उधर चल जाएगा या, या मेरे को वो मेरा ध्यान उधर जा सकता है, तो वो, वो थॉट भी है। तो थॉट भी आपको थॉट से भी डर लग रहा है और वो आप चेकिंग भी कर रहे हो, तो कंपल्शन आपका थॉट के साथ दलील देना भी हो सकता है कि नहीं यार मेरा तो ध्यान नहीं जाता, नहीं यार मेरे को, वो दलील भी हो सकता है और चेकिंग भी हो सकता है। तो ये जो Compulsions है ये ज़्यादातर बहुत ही, आ, ये दो जो Compulsions होते हैं ये बहुत ज़्यादा थोड़े समझ नहीं पाता आदमी, तो दलील वाला और चेकिंग वाला, फीलिंग्स वाला, सेंसोरी मोटर OCD वाला, तो वो आप समझो। I hope ये वीडियो आपको कुछ थोड़ा, अ, समझाए, समझाया, आप समझ में आया आपको, और एंड, अ, मेरे साथ बने रहिए। लाइफ में कोई भी इशू हो, परेशानी हो तो घबराओ मत, डटे रहो, कीप फाइटिंग।